Hello everyone, welcome back to Study Central. इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हम अपना फॉर्थ यूनिट और उसका फॉर्थ चैप्टर देखेंगे 12th 5-year plan अभी तख हमने devaluation तक complete कर लिया है मैंने description में playlist का link दे दिया है आप जाके उसमें सारी chapters पढ़ सकते हैं स्टार्ट करते हैं हमारा interesting chapter वो है The 12th 5-year plan अब इसको मैं आपको थोड़ा introduction दूगी इस वीडियो में हमारा पूरा introduction रहेगा ताकि आप इसके बारे में कुछ लिख पाएं अगर ना हो जैसे कि होता है डेटमार्क से कोशन में अगर आपको कुछ भी पाता हो तो आप related लिख लेते हो इसलिए introduction दे स्टार्ट करते हैं हुआ क्या था कि जब हमें इंडिपेंडेंस मिली थी 1947 में इंडिया को तो इंडिया की जो इकोनोमी थी वो बहुत ही खराब थी इसका agriculture sector, industrial sector, foreign sector सब बहुत पीछे था अब सब का development एक बार में एकदम possible ही नहीं था तो हमारे इंडियान इकनोमिस्ट ने decide कि हम एक committee बठाएंगे committee 55 years के plan बनाएगी और 55 years में हम लोग target करेगे कि first 5 years में हम लोग कौन से area को develop करने वाले second 5 year में कौन से sector को develop करने वाले इस तरीके से हमने goals बनाएथे कि हम 55 year के plan बनाके फिर उन्ट में काम करेगे वो 5 साल उसी sector में काम किये जाएगा अब ये plan बनाने के लिए planning committee की तो जरुवत है ना जो कि एकदम हर जगा deeply study करके plans लिक आएगी इसकी स्राटिक हुई थी 1934 में 1934 में हमने एक planning committee एक हमारी आई थी जो जिसके कारण आई थी विश्वेश्वरा सर थे हमारे एक जिन्होंने एक book planned economy publish की थी इसके बाद सबको एक idea आया था कि हमारी भी एक economy planning committee हो सकती है तो चलिए नजर डालते हैं कि इन इंडिया first systematic attempt कप किया गया था economic planning का was made in जैसे कि मैंने आपको बताया first systematic attempt किया गया था 1934 में कब जब विश्वेश्वरा और उसकी book IP planned economy ठीक है और committee तो उनकी एक book IP planned economy यहां तक बस है उनकी book IP उसके बाद सबको first attempt लगा था economic planning यानिक कैसे कॉंचो कॉंचे एरिया में development होगा उसकी planning का उसके बाद 1937 की बात आती है यहां पे लेखा दिये मैं आपको बता देती हो 1937 में हमारी Indian National Congress इंडियन National Congress उन्होंने भी एक रिपोर्ट पब्लीश की थी with the chairman of जवाहर लागने लुए यानिकि उस time पे जो हमारे chairman बैसे से यह report प्रेजेंट तरी क्यानिक उन्होंने planning committee बनाई थी इंडियन National Congress में 1937 में और इसके chairman कॉन में यह जवाहर लागने लुए यानिकि यह planning करने की कोशिश कर रहे थे तो फर्स्ट एटेंब्ट वर्था 1934 में जब विश्वेश्वारा की बुकाई थी planned economy उसके बाद सेकेंड एटेंब्ट वर्था 1937 में जब इंडियन नाशनल इंडियन नाशनल कॉंग्रेस ने नाशनल प्लानिंग कमिटी बनाई थी जिसकी chairman कॉन कर रहे थे पंडिक जवाहलाल नहर उन्होंने क्या बनाई थी नाशनल प्लानिंग कमिटी चीक है उसके बाद साइमेंटरेस की हर कोई plans करते जा रहा था कि हम कैसे अच्छा करें कैसे अच्छा करें सबसे पहले 34 में 37 में फिर उसके बाद कुछ हमारे इंडिस्टिरी इस थे 8 leading industries in Bombay वो लोग ने अपनी भी एक प्लान प्रेजेट किया आठ इंडस्टिरी इस ने मिलके जिसका नाम रखा था Bombay plan उन्होंने plan बना के सब्मिट किया था जिसका नाम था कब हुआ था नाम था 1943 में बॉम्बे प्लान उन्होंने 8 industries ने Bombay plan सब्मिट किया था 1943 में इसके बाद भी और कुछ हुआ था जिसके एक M.N. Roy sir है उन्होंने भी 10 people's plan या 10 year 10 year people's plan प्रेजेंट किया था उन्होंने भी planning की थी कि 10 year में हम प्रेजेंट को कहां तक लेके जाएंगे तो यह सा अब ट्रायल हो रहे हैं अब फाइनल नहीं हुआ तो जो फर्स्ट हमारा आया था ना यह था आफ्टर नैशनल प्लानिंग कमिटी सब्मिटेट इट्स लॉग अवेटेड रेटोर उन्होंने नैशनल प्लानिंग कमिटी की पहली रिपोर्ट या बहुत दिन चर्णुम जो और गवर्णमेंट ने ना प्लानिंग डिपार्ट्मिक्टी सटप कर दिया गया थासे नाइटहिवा तो और अप्लाप्मेंट लोह कोन बनाएंगा इसीलिए फंस स्लेकर बगंड कोनरट वाइंटोर मैं तनिया के लिए स्लोग्ड। प्लाइनिंग की कविए सब तो ड्राफ्ट ही आ रहे था फैनल नहीं हुआ था कि 5 साल का प्लाइन कब चलोगा तो हमारी जो प्लाइनिंग कमिटी थी ना वो एक्चुली सेट अप की गई मार्च 1950 में एक्चुल उनका एक्जिस्टेंज आया या प्लाइनिंग कमिटी वस एक स्फिव्लीटेंज दिन लाइनिक कमिटी रिख रुए थी 1952 में 5000 देया और जो हमारा को अ हमयरा को स्पाइब ज्लाइनिंपी बटिन कि शुर्वाज मरी उन से हुए हमाली स습니다 1 से अ भी अगर हम एंप बूक पढ़ेंगे तो हम लोगोने 11 फ्डीन प्लान पूरे कम्प्लीट कर लिए हैं चैप्टर का और नाम है 12th 5-year plan याने कि 12th 5-year plan में क्या क्या हो था लास्ट 12 थे उसके बाद 2015 से planning committee का नाम चेंज करके अम लोगों ने नीटी आयोग कर दिया था National Institute of Transforming India तो उसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेगी कि 12th 5-year plan में क्या क्या चीज़े फोकस की गई थी जो एकोनॉमिक और टेवलब करने में हेल्प करेगी तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साब तब तब के लिए थैंक्स पर वाचिंग